राजा कृष्ण दोस्तो आदीपुरुष रिलीज हो गई है आदीपुरुष में भी एफेक्स विजूल एफेक्स की कोई कमी नहीं है कीजर को छोड़ के लोगों ने इसके दोनों ट्रेलर्स को कूप प्यार दी आज के समय आदीपुरुष जैसी मुविस के एफेक्स से त्यार हो जाते हैं पर पहले ऐसा नहीं होता था आदीपुरुष का क्रेश तो बहुत है पर वैसा नहीं जैसा ओल्डर रामायन का था तो फ्रांस 35 साल पहले एक टीवी शो रिलीज हुआ जिसको आज हम रामानन सागर की रामायन के नाम से जानते हैं जो आदीपुरुष का क्रेश है वो तो सिर्फ एक उमर के लोगों में और एक इलाके में हैं जो की खुछ समय तक रहेगा पर जो रामानन जी की रामायन है उसका क्रेश तो देशों में था और वो आज भी चलती है जब रामायन रिलीज होई थी तब मुस्लिम हो जा हिंदू सब एक साथ रामायन देखते थे तब सिर्फ घर में एकी टीवी होता था और सभी घरों में बस रामायन की आवाज आती थी बच्चों से लेकर बड़ों तक सब लोग बस रामायन देखने आ जाते थे अपने सभी काम छोड़ कर तो ये तो हुई popularity की बात था पर किया आपने कभी सोचा उस समय में वीजूल अफेक्स जा वी एफेक्स तो नहीं होते थे तो तब के समय में रामायन की शूटिंग कैसे हुई अगर नहीं तो आईए मैं आपको बताता हूँ तो फ्रेंस सबसे पहले हम बात करते हैं अनुमान जी जा किसी और क्रेक्टर के उठने की तो फ्रेंस आदी पुरुष के ट्रेलर में तो आपने देखा ही होगा कि अनुमान जी हवा की गति से उड़ रहे हैं पर उस समय में अनुमान जी नहीं उठते थे सिर्फ उनके की मदद से क्रेट होते थे रामायन देखने से ही पता चलता है कि रामायन में रियर प्रोजेक्शन का कोब यूस हुआ था यानि की पर बैक्राउंड में कोई मेच चल रही है और एक्टरस उसके सामने खड़े होकर परफॉर्म कर रहे हैं रामायन देखने वालों को याद ये कैमरा उपर भी बहुत सारे खेल होते थे जैसे बादलों को बनाने के लिए कोटन का यूस होता था और दूंद को दिखाने के लिए अगर बत्ती को कैमरे के आगे रखते थे तो इसी तरह चोटी चोटी चीजों से एफेक्स बनते थे आपने देखा होगा कि जब हनुम से अनुमान देखें कितना बड़ा फर्क दिखता है । अभी तक जो था वो सब किसी ना किसी तरह से दिखाई देता थे पर जो तीर के आगे की सुपरपावर स्थी वो कैसे दिखाई जाती थी तो फ्रेंस बोस बनावर से किसी ट्रिक्स की मदद से नहीं दिखाई जाती तब कंप्यूटर तो नहीं होते थे तो एक होलीवुड की स्टार वर्स जैसी फिल्समें में यूस होने वाली एक मेशीन SCG 2000 इसके फुल फॉर्म स्पैसल अफेक्ट जनरेटर का यूस हुआ इस सब मशीन से वीडियो डिट के स्टेज पर अफेक्ट लगाने पॉसीबल थे रामायन में तीरो पर होने वाले एफेक्ट से इसी मशीन से आई थे तो ऐसी ही सब एफेक्ट से किसी ना किसी तरह एड होते थे तब कि रामायन का इतना क्रेश था कि उसकी आग्ट रस जिनों ने सीता राम जी का रॉल किया थे उनका बाहर निकलना मुश्किल हो गया था और वो जब बाहर जाते थे तब लोगों उनको घेर कर माथा टेकते थे और किसी मंदिर में तो उनकी फुटो थी लोगों के मन में वही रामायन वास कर गई है सच्च कहूं तो मुझे भी पुरानी रामायन ही अच्छी लगती है आदी पुरुष को तो देखने के बाद ही पता चलेगा